1.1 जीवों के विकास में आवास और उसका प्रभाव Effect of Habitat on the Evolution of Organism आपने पिछली कक्षा में प्राकृत्वास अध्याय से यह जाना था कि किसी भी जीवों के आवास में उनकी बुनियादी जरुरतों की पूर्ती होती है अर्थात, भोजन, प्रजनन एवं सुरक्षा आवास में पर्याप्त संसाधन की उपस्तिती होने से उनकी संख्या में विद्धी होती है हम यह भी देखते हैं कि कुछ प्रजातियों की संख्या बहुत बढ़ रही है तो कुछ की तेजी से घट रही है हमारे देश में बागों की संख्या भी इतनी कम हो चुकी है कि बागों की प्रजाती विलिप्त होने के कगार पर है ऐसे ही बाज, सोन्चिरया तथा कई अन्य जीवों के साथ भी है ठीक इसके विपरित मनिश्य की संख्या इतनी जाद है कि मनिश्य के आवास में संसाधनों की कमी होने लगी है क्या मनिश्य की बढ़ती आबादी का बागों की संख्या पर कोई असर पड़ रहा है यदि किसी जीव की संख्या में अत्यादिक विद्धी होई तो क्या होगा इस प्रकार जीवों का आवास एवं संसाधन उनकी उत्पत्ती विलुपती या बदलाव का एक कारण हो सकता है क्या किसी प्रजाती के जीव की संख्या में विद्धी जितनी तेजी से होती है उसके लिए खाद्य संसाधन, जैविक और अजैविक दोनों घटक भी उतनी तेजी से बढ़ते होंगे यहां जानने के लिए हम इस ग्राफ का उपयोग करेंगे यहां ग्राफ सन 1780 के दशक में किये गए किसी प्रजाती के जीवों की संख्या में विद्धी वो उनके लिए खाद्य संसाधनों की मात्रा का तुलनात्मक अध्यान का परणाम है ग्राफ देखकर बताए कि क्या खाद्य संसाधन और जनसंख्या विद्धी की दर एक समान है इनमें से किसके बढ़ने की दर जादा तेज है वैज्यानिकों का मानना था कि जनसंख्या में यदि अनियंत्रित रुप से बढ़ोत्री होगी तो खाद्य संसाधन पर्याप्त नहीं होगे ऐसी स्तिती में प्राकृतिक आपदा, परसपर द्वंद व लड़ाई से कुछ जीव मर जाएंगे जबकि कुछ बच जाएंगे इस तरह से जीव की संख्या में वृद्धी नियंत्रित रहती है क्या जो जीव बच जाते हैं उनमें कुछ विशिष्टाय होती है क्या जीवों पर प्रकृति का कोई प्रभाव पढ़ता है क्या डाइनासोर की विलुप्ती के पीछे भी ऐसा ही कोई कारण रहा होगा कई वैज्ञानिक इसी दिशा में सोच रहे थे साथी उनके आगे कई सवाल थे जैसे प्रकृति में जीवों की उत्पत्ती कैसे होती है क्या सभी जीव प्रित्वी पर उनके वर्तमान रूप में ही कही से डाल दिये गए है या प्रकृति में जो जीव बच जाते हैं उनमें बदलाव आता है या वे विलुप्त हो जाते हैं जैसा हमने पिछली कक्षा में पड़ा है कि कुशिकाय पुरुवर्ती कुशिकाओं से ही उत्पन होती है और इनी कुशिकाओं से बहु कुशिकी जीव बनते है उसी समय कुछ उल्लखनिय वैज्ञानिकों में चार्ल्स डार्वीन और एल्फरेट रसल वैलस थे जिनों ने जीवों के उत्पत्ति के बारे में अपने व्यापक अध्यान के आधार पर सिधान्त दिये आईए हम डार्विन के अध्यान वो अनुभों को समझे